Pakistan cricket टीम में ये चल क्या रहा है भाई? वेल गाइस, आप लोगों को तो पता ही होगा उनका T twenty world cup campaign कितना खराब था। वो सुपर एट स्टेज तक भी नहीं पहुंच पाए थे एंड इसीलिए Pakistan के जो सिलेक्टर्स है Wahab Riaz और रजाक, उन दोनों को पीसीबी की तरफ से आज सिलेक्टर्स रिमूव कर दिया गया है। इसके बाद Pakistan टीम से रिलेटेड एक और रिपोर्ट आया जिसमें बताया जा रहा है कि एलिजिडली Shaheen Afridi misbehave किए थे कोचेज एंड मैनेजमेंट के साथ during Pakistan recent tours, but team managers के द्वारा कोई भी एक्शन नहीं लिया गया on Shaheen inappropriate behaviour. So या इस पूरे सिचुएशन पर रिएक्ट करते हुए शाहिद अफरीदी कहे कि जो भी डिसीजन लेना है आपको लें एंड उस सिस्टम को, उस कैप्टन को, उस कोच को टाइम दे। जहां तक बाबर की बात है, उनको ऑलरेडी काफी टाइम मिल चुका है। हमने भी कैप्टनसी की है, मिसबा उल हक ने भी की है, यूनिस खान ने भी की है। इतना खुला चांस किसी कैप्टन को नहीं मिला, वरना हमारे टाइम पे वर्ल्ड कप खत्म होते ही कैप्टन पे छुरी फेरी जाती थी। तो बाबर को तो दो तीन वर्ल्ड कप, दो तीन एशिया कप काफी जबरदस्त मौका दिया गया है। बाबर को काफी मौके मिल चुके हैं, तो अब जो टीम में चेंजेस आने वाले हैं उसको थोड़ा टाइम दे।